नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel online and offline Gyan में। दोस्तों आप सोचिए कितना बुरा लगता है जब किसी का हक किसी के हाथ से छीनकर किसी और को दे दिया जाता है। जो 2018 में हुआ उसके बारे में आप भली भांति जानते हैं। यह वीडियो है रेलवे ग्रुप डी से ITI हटने की बात पर। आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट किया कि सर जी इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए, तो भाई कुछ बच्चों ने ITI डाला था, आ, उस RTI का रिप्लाई आया है, रेलवे ने क्या जवाब दिया है वो मैं अभी आप लोगों को दिखा दूंगा। रेलवे RTI के माध्यम से पूरी क्लैरिटी भी नहीं दे रहा है, इस चीज़ के बारे में बता दूं। हालांकि नोटिस पहले ही वेबसाइट पे अवेलेबल है, लेकिन उसे रेफ़र करने के लिए रेलवे नहीं बोल रहा। मैं जितनी चर्चा है वो आप लोगों के सामने कर दूंगा। और मैं एक चीज़ आपको और क्लियर कर दूं, आप सभी जानते हैं ये रेलवे ग्रुप डी की भर्ती से ना ITI Apprentice हटने की बात का उछाल तब से आया है जब से रेलवे की टीचर्स के साथ मीटिंग हुई है। अब इन्होंने एक्चुअल में क्या बात की है अंदर जाके, क्या नहीं करी, वो तो भैया वही अपने मन से बता सकते हैं, कोई सामने वाला व्यक्ति जो वहाँ पर नहीं गया वो नहीं बता सकता। बाकी भैया ट्रूली स्पीकिंग आप लोगों की रिक्वेस्ट आती है, इसी वजह से ऐसे टॉपिक को छेड़ा जाता है। अगर आप लोगों की रिक्वेस्ट नहीं आती तो ऐसे टॉपिक को बिल्कुल मैं अपनी साइड से छेड़ ही नहीं रहा था, आप सभी जानते हैं। तो आज छेड़ना पड़ा क्योंकि आपकी रिक्वेस्ट को फुलफिल करना था। अब बढ़ते हैं सबसे पहले जो बच्चे ने RTI डाला, RTI में जो है बच्चों ने क्या क्वेश्चन किए। सबसे पहले यार कुछ बच्चों को ये भी नहीं पता RTI क्या होता है। देखो भाई RTI होता है कि राइट टू इन्फॉर्मेशन। सबसे पहले तो फुल फॉर्म समझिए। जब हमें किसी से कोई क्वेश्चन पूछना होता है सरकारी विभाग से, तब जो है हम उससे क्वेश्चन पूछने के लिए इस तरीके का RTI लगाते हैं और हमारे पास जो है उनका जवाब आता है। कभी-कभी ये सीधा ही मनाही कर देते हैं कि हम RTI के अंतर्गत नहीं आते हैं, जैसे DRDO जैसा विभाग हो गया, आ, ये लोग जो है आप लोगों को जवाब नहीं देते हैं। तो कुछ को छूट दे रखी है, कुछ को जो है छूट नहीं दे रखी, उनको जवाब देना ही होता है। सबसे पहला क्वेश्चन, और देखो ये क्वेश्चन नहीं है, ये बच्चों के दर्द है। जो यहाँ पर बच्चा परेशान हो रहा है ना और रेलवे उसका जवाब नहीं दे रहा है, ये उनका दर्द झलक के आ रहा है इन क्वेश्चंस में। पहला जो सवाल है बच्चे का वो यही है कि डिटेल इन्फॉर्मेशन दीजिए हमें कि जो लेवल वन की पोस्ट है, जितने भी डिपार्टमेंट हैं रेलवे के, उसमें क्या क्वालिफिकेशन रहेगी। दूसरा सवाल बच्चे का है लेवल वन की जो ग्रुप डी की पोस्ट है उसका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है। उसके बाद तीसरा है कि रेलवे से ग्रुप डी की जो भर्ती है इससे ITI हटा दिया या नहीं हटाया, ये क्वेश्चन है। अब इन बेवकूफ़ों का रेलवे का जवाब सुनिए। लेटेस्ट ये है, पुराना नहीं दिखा रहा भाई, कहीं बोलो कि पुराना थमा दिया आप लोगों को। तो भैया यहाँ पर ये बोल रहा है कि Interpret information है desired by the applicant, इसे समझिए। ये बोल रहा है कि हम जो है ये इंफॉर्मेशन आपको प्रॉपरली नहीं दे सकते, इसका मतलब यही समझिए। यहाँ पर सपोज टू करके भी लिखा है, not suppose to. और यहाँ पर हमें कुछ जो प्रीवियस नोटिस आ रखे हैं उन्हें रेफर करने के लिए बोल रहा है, ऑफिशियल साइट पे जाने के लिए बोल रहा है, लेकिन डायरेक्टली नहीं बता रहा कि जो है रेलवे से ग्रुप डी हटा है या नहीं हटा। उसके बाद सेकंड ये आप पढ़ सकते हैं। तीसरा एक जो है ये नोटिस रेफर करने के लिए बोल रहा है, जिसे मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो इसने नोटिस रेफर करने के लिए बोला है और जो 2018 में भर्ती आई थी उसके लिए भी ये बात कर रहा है। तो मैं आप लोगों को सारी चीज़ें एक बार दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये नोटिस देखिए आप, ये नोटिस है 26/2/2019 को आया था और मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है लेवल वन की, इसी के ऊपर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, जो आप लोगों को RTI के माध्यम से यहाँ पर दिख रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें ये ऊपर वाली पोस्ट जो है इसमें तो tenth plus ITI plus apprentice रखा हुआ है, लेकिन जो मेन पोस्ट होती है जिसमें बड़ी संख्या में बच्चा जो है यहाँ पर अप्लाई करता है उसके बारे में देखिए। यहाँ पर बोल रहा है या तो टेंथ रहेगा या ITI रहेगा या अप्रेंटिस रहेगा। यहाँ पर ITI Apprentice कंपलसरी नहीं रहेगा। तो इस नोटिस को रेफर करने के लिए बोल रहा है और प्रॉपर क्लैरिटी नहीं दे रहा है। लेकिन एक और नोटिस देखते हैं, जब रेलवे ने साइट पे जाने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पर हम एक और नोटिस देखते हैं। भैया ये क्या है फिर, जब आप लोगों ने पहले ही साइट पे मेंशन कर दिया था कि 15/6/2019 के बाद लेवल वन की कोई भी भर्ती आती है तो उसमें ITI या अप्रेंटिस कंपलसरी रहेगा, तो फिर इस तरीके की बातें क्यों की जा रही है? मैं ITI वालों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, मेरा, मुझे अपना बड़ा भाई समझ लो, अपना गुरु समझ लो, कुछ भी समझ लो, छोटा भाई समझ लो, मैं बस इतना बोलूँगा, हम्बल रिक्वेस्ट है, एकजुटता बना के रखो। समय आने पर उसका प्रॉपर यूटिलाइज करना, चाहे ट्विटर के माध्यम से और बाकी आप समझदार हैं किसी और के माध्यम से। मेरा किसी को भड़काने का काम नहीं है। जो ITI वाले बच्चों का यहाँ पर बुरा होने की संभावना हो रही है, उसी वजह से जो है यहाँ पर एकजुटता बनाने के लिए बोल रहा हूँ। दोस्तों आप खुद ही समझदार हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। एक टेंथ पास वाले बच्चे के लिए ग्रुप डी की भर्ती होती है या एक ITI या अप्रेंटिस वाले बच्चे के लिए ग्रुप डी की भर्ती होती है, आप खुद समझदार हैं, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। जो ट्रेनिंग ITI Apprentice करने के बाद बच्चा पहले ही ले चुका है, फिर ग्रुप डी की नौकरी का फॉर्म फिल कर रहा है, जो टेंथ पास वाला बच्चा जाएगा उसे फिर से वो ट्रेनिंग दी जाएगी, कितना फर्क है। लेकिन रेलवे समझे कहाँ। लेकिन जिस दिन, अभी तो देखो मैं कुछ नहीं बोल रहा क्योंकि ऑफिशियली साइट पे ये चीज़ मेंशन्ड है, जिस दिन ये नोटिस हटेगा मेरा पूरा साथ आप लोगों के लिए रहेगा। क्या करना है क्या नहीं करना आप समझदार हैं उसके बारे में, लेकिन मैं पूरा आप लोगों का साथ इस चीज़ में दूंगा। मैं बस इतना आप लोगों को बोलूँगा, अभी आप लोग चिंता मत करो, कहीं कहीं से अलग अलग जगहों से आप लोगों के पास इंफॉर्मेशन आ रही है। ट्रूली स्पीकिंग परेशान मत होइए। अभी रेलवे की साइड से पॉइंट वन परसेंट भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि ग्रुप डी की भर्ती से आप लोगों का ITI Apprentice हटेगा।
जो बोल रहा है वो क्यों बोल रहा है उसकी जानकारी मेरे पास नहीं है, उसको कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिली, लेकिन अभी रेलवे की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। आशा करता हूँ वीडियो से आप लोग संतुष्ट होंगे। हालांकि संतुष्ट तो सारे बच्चे नहीं होंगे, जो नॉन ITI वाले बच्चे हैं वो कमेंट में गाली भी लिखेंगे, उल्टा भी बोलेंगे, लेकिन ITI वाले बच्चों का दर्द है भैया, आप लोग समझोगे नहीं, इसी वजह से जो है यहाँ पर इस चीज़ को मुझे बनाना पड़ा। ITI वाले बच्चों का कोशिश रहती है कि उनका साथ दे सकूँ। और बाकी बस मेरी साइड से इतनी इन्फॉर्मेशन थी, धन्यवाद, thank you so much. Description में Telegram का लिंक है, ज्वाइन कर लेना अगर आपको आपस में कम्युनिटी बनानी है। वहाँ पर भी मैं इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ रेगुलरली शेयर करता रहता हूँ और आप लोगों के जो एक्सपीरियंस जो बच्चे हैं, एक्सपीरियंस जो स्टूडेंट है, वो आप लोगों के सवालों के जवाब देते रहते हैं। धन्यवाद।